Hello Friends, मैं Geeta melwan स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कस्टमर कौन होता है? कस्टमर एक व्यक्ति जो बैंक के साथ फाइनेंशियल एक्टिविटी करे या किसी और पर्सन को अपने काम के लिए एजेंट रखे, किसी और पर्सन को बैंक के साथ अपने काम के लिए एजेंट रखे। नेक्स्ट है सी आर एस की फुल फॉर्म। सी आर एस की फुल फॉर्म क्या होती है? Common reporting standards. Next question है, पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्सन किसे कहते हैं? पॉलिटिक पॉलिटिकल से रिलेटेड एक क्वेश्चन लास्ट ईयर भी आया था 2021 में। इसमें पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्सन वो होते हैं the person who execute major public works in foreign country such as head of state government, senior politician, senior government, judicial, military officer, senior officer of government company. Means वो पर्सन जो फॉरेन कंट्री में ये काम एग्जीक्यूट करते हैं फॉर मेजर पब्लिक वर्क्स, ये है मेजर पब्लिक वर्क्स, ये करते हैं ना, वो होते हैं politically exposed person. Next question है हमारा, non face to face customer कौन होता है? वे कस्टमर जो ब्रांच में आए बिना ही अपना अकाउंट ओपन करवाते हैं, वो होते हैं non face to face customer. Next question हमारा, केवाईसी पॉलिसी में निम्न में से कौन सा एलिमेंट इंक्लूड नहीं है? इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि केवाईसी पॉलिसी है जो उसमें कौन कौन से एलिमेंट्स इंक्लूड होते हैं, तभी आप बता पाओगे कि ये एलिमेंट्स है जो इस केवाईसी पॉलिसी में नहीं आता। देखिए कौन कौन से हैं ये, customer acceptance policy, risk management, customer identification procedure, monitoring of transaction. आपको पता होना चाहिए फोर पॉइंट्स केवाईसी पॉलिसी में आते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, पीएनबी समान सेविंग अकाउंट कौन ओपन कर सकता है? ये होते हैं पेंशनर का, पेंशनर का अकाउंट होता है पीएनबी समान सेविंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेड्यूल्ड बैंक को किस सेक्शन में डिफाइन किया गया है? शेड्यूल्ड बैंक को आरबीआई एक्ट 1934 के सेक्शन टू ई में डिफाइन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इमूवेबल प्रॉपर्टी पर किस टाइप का चार्ज क्रिएट होता है? जो इमूवेबल प्रॉपर्टी होती है उस पर हमारा मोर्टगेज चार्ज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीआरआर पर आरबीआई कितना इंटरेस्ट पे करता है? सीआरआर एक करंट अकाउंट होता है जिसमें बैंकों को आरबीआई के पास कुछ पैसा रखना होता है, net demand and time liabilities का कुछ परसेंटेज सीआरआर की फॉर्म में, सॉरी सीआरआर के अकाउंट में आ, कैश की फॉर्म में आरबीआई के पास रखना होता है, जिस पर आरबीआई कोई इंटरेस्ट पे नहीं करता।
Next question, walk in customer कौन होता है? एक व्यक्ति जिसका बैंक के साथ कोई अकाउंट नहीं है लेकिन वह बैंक के साथ ट्रांजैक्शन करता है, वो होता है walk in customer. Next question है वायर ट्रांसफ़र, ये क्या होता है? Transaction through electronic means. Next question हमारा, निम्न में से कौन ओवीडी में शामिल नहीं है? ये होता है पेन। इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि ओवीडी में क्या क्या आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, लो रिस्क कैटेगरी अकाउंट में केवाईसी कितने टाइम के बाद अपडेट की जाती है? दस साल। हाई रिस्क में दो साल के बाद, मीडियम में आठ साल के बाद और लो रिस्क कैटेगरी में दस साल के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अकाउंट कभी डोरमेंट नहीं होता? ये होता है स्टूडेंट अकाउंट, उसका स्कीम कोड होता है S B V I D. Student account है जो कभी भी डोरमेंट अकाउंट नहीं होता। Next question, I F S C code में कितने डिजिट होते हैं? इलेवन। लास्ट टाइम क्वेश्चन था आधार में कितने आधार है जो कितने डिजिट का होता है, आधार नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ आई यू की फुल फॉर्म क्या है? Financial intelligence unit of India. Next question हमारा, B S B D A account holder क्या दूसरा अकाउंट भी ओपन कर सकता है? आंसर होगा नहीं। अगर वो उसका कोई दूसरा अकाउंट भी होता है या फिर वो दूसरा अकाउंट ओपन करता है तो उसको एक महीने के अंदर अंदर अपना ये account B S B D A account बंद करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, P N B select saving account open करने के लिए एज लिमिट क्या है? P N B select saving account की एज लिमिट है पच्चीस साल से चालीस साल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पीएनबी ट्विन है जो किससे रिलेटेड है? ये हमारा current account plus saving account. Next है, एफडी की प्रीमैच्योर पेमेंट कैसे, मतलब कहाँ पर की जा सकती है? होती है एट होम सोल, किसी अदर सोल में नहीं होती, सिर्फ होम सोल में ही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ट्वेंटी वन, एफडी की अमाउंट इंटरेस्ट को मिलाकर कितने तक की पेमेंट कैश में कर सकते हैं? मतलब कितने तक की एफडी इंटरेस्ट को भी मिलाएं उसकी पेमेंट कैश में कर सकते हैं हम, वो है हमारी बीस हज़ार से कम। अगर बीस हज़ार की भी है तो वो अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गई अमाउंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पीएनबी पावर स्कीम किसके लिए है? ये है वुमेन के लिए, फीमेल पर्सन के लिए। नेक्स्ट है हमारा PNB my biz plus current account का दूसरा नाम smart banking current account. Previous year question paper में था कि माई बिज है जो किससे रिलेटेड है, वो है करंट अकाउंट, ये क्वेश्चन था। नेक्स्ट है पीएनबी सुगम टर्म डिपॉजिट स्कीम में कितने तक की एफडी बनती है? मैक्सिमम है दस करोड़। इससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन मतलब मुझे लगता है कि आएगा, जैसे कि ये सुगम टर्म डिपॉजिट है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कितना डिपॉजिट कर सकते हैं। ऐसे ही ये स्कीम है ना, जो सभी स्कीम में पता, आपको पता होना चाहिए कि स्कीम में इतना डिपॉजिट होता है, स्कीम में ज़्यादा से ज़्यादा इतना डिपॉजिट होता है। नेक्स्ट है नॉमिनेशन चेंज करने के लिए कौन सा फॉर्म यूज होता है? आठ सौ उन्नीस, फॉर्म नंबर आठ सौ उन्नीस, डी ए थ्री। आपको पता होना चाहिए ऐड के लिए होता है डी ए वन और कैंसिल के लिए होता है डी ए टू और चेंज करना है तो होता है D A three. Next question है अरेंजमेंट रजिस्टर का नंबर क्या है? दो सौ चवालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीपीएफ में कैश डिपॉजिट कितने के मल्टीपल में कर सकते हैं? ये होगा हमारा फिफ्टी के। लास्ट ईयर क्वेश्चन था पीपीएफ में मैक्सिमम कितना डिपॉजिट कर सकते हैं वन एक फाइनेंशियल ईयर में, वो हमारा डेढ़ लाख तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है बैंकिंग अम्बर्समैन मैक्सिमम कितने का अवार्ड दे सकता है? ये होता हमारा बीस लाख तक का। और क्रेडिट कार्ड के लिए कितना अवार्ड दे सकता है, वो होता हमारा एक लाख। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर, एलआईसी पॉलिसी पर किस टाइप का चार्ज क्रिएट होता है? एलआईसी पॉलिसी पर हमारा असाइनमेंट चार्ज क्रिएट होता है। Next question, prevention of money laundering act कब बना? दो हज़ार दो। दो हज़ार दो में बना था prevention of money laundering act. Next question हमारा, आरबीआई में कोई भी बैंक मिनिमम अमाउंट कितनी जमा या निकलवा जमा करवा सकता है, निकलवा सकता है? अगर बैंक को आरबीआई के साथ ट्रांजैक्शन करनी है, डिपॉजिट करना है, निकलवाना है, तो कितने तक, कितने के, कितने तक का कम से कम? ये होता है हमारा इसके बाद फिफ्टी थाउजेंड के मल्टीपल में।
एक लाख।
नेक्स्ट है, भारत का प्रथम क्रेडिट इंफॉर्मेशन ब्यूरो कौन क्या है? सिबिल। अब एक क्वेश्चन आपके लिए, सिबिल की फुल फॉर्म बतानी है आपको, इसका आंसर आप कमेंट में देंगे। Thank you.